हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बच्चों। आज का हमारा जो टॉपिक है, हमने इससे पहले क्या पढ़ा? रदरफोर्ड स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट पढ़ा बच्चे। उसमें अभी सिर्फ रदरफोर्ड ने क्या किया था? एक्सपेरिमेंट किया था। कौन सा एक्सपेरिमेंट मैंने आपको बताया? अल्फ़ा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट किया था। लेकिन उस उस स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट के बेसिस पे जो फाइंडिंग सामने आई, जो उसने मॉडल दिया, स्ट्रक्चर दिया एक एटम का, वो क्या था वो अभी हमने नहीं पढ़ा। तो हर एक मॉडल के क्या होते हैं? पॉस्टुलेट्स होते हैं। मीन्स कौन कौन सी चीज़ें उस मॉडल में रदरफोर्ड ने एटम के बारे में कही, वो हमने पढ़नी है। तो वो चीज़ें क्या हैं? वो चीज़ें हैं postulates of Rutherford model of atom के रदरफोर्ड ने जो मॉडल एटम का दिया, उस मॉडल में उसने एटम के बारे में क्या क्या कहा कि एटम कैसा होता है। इतना तो उसने बता दिया रदरफोर्ड ने कि एटम जो है एक्सपेरिमेंट में कि स्फेरिकल होता है और मोस्ट ऑफ द जो इसकी ये स्पेस होती है ये हॉलो होती है, और बीच में उसने क्या बताया कि पॉजिटिव चार्ज न्यूक्लियस होता है और इर्द गिर्द इसके इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो ये चीज़ इसने पॉस्टुलेट्स में कही। पॉस्टुलेट्स में इसने क्या कहा वो अब हम देखेंगे बच्चे। तो पहला पॉस्टुलेट क्या है, इसके ध्यान से देखना है। The mass of an atom is concentrated in a small space called the nucleus. ठीक है बच्चे, समझना है कि क्या कहता है रदरफोर्ड। कहता है कि जो न्यूक्लियस, जो एक एटम का मास है, जो एक एटम का मास है वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ पे कंसंट्रेट होता है, वो सिर्फ और सिर्फ उसके न्यूक्लियस पे डिपेंड करता है। समझ गए कि देखो, मैंने फर्स्ट यूनिट में आपको बताया था कि जब हम एटॉमिक मास फाइंड करते हैं, जब हम एटॉमिक मास फाइंड करते थे तो हम क्या करते थे, हम क्या करते थे कि उसमें जो प्रोटॉन्स कितने हैं और न्यूट्रॉन्स कितने हैं, इसके बेसिस पे हम एटॉमिक मास को फाइंड करते थे। ठीक है बच्चे, इट मीन्स एटॉमिक मास जो है वो इस किस चीज़ पे डिपेंड कर रहा है, प्रोटॉन पे और न्यूट्रॉन पे। और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों होते कहाँ हैं, न्यूक्लियस के अंदर। तो इट मीन्स वही चीज़ कही इसने रदरफोर्ड ने कि जो पूरे एटम का मास है वो कंसंट्रेट होता है सिर्फ और सिर्फ कहाँ पे, न्यूक्लियस पे।
इलेक्ट्रॉन्स का मास जो होता है वो नेग्लिजिबल होता है, बहुत ही कम होता है। अगर आपको याद हो तो मैंने शुरू में आपको एक एग्जांपल दी थी कि एक साइड हाथी और एक साइड चूंटी, तो हाथी का मास जो है वो बहुत ज़्यादा होता है और चूंटी का मास बहुत कम होता है। बट मास तो होता है चूंटी का भी, बट एज कंपेयर टू हाथी उसका मास जो है वो नेग्लिजिबल है। तो वही चीज़ यहाँ पे ये कह रहा है रदरफोर्ड कि the mass of an atom is concentrated only in a small space called nucleus, कि सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियस के अंदर होता है। तो I think first postulate आप समझ गए होंगे। सेकंड पोस्टुलेट क्या है बच्चे कि atoms majorly consist of positively charge particle. कि ये कहता है कि एटम के अंदर ज़्यादातर क्या होते हैं कि पॉजिटिव चार्ज के जो पार्टिकल्स होते हैं वो होते हैं। मींस पॉजिटिव चार्ज के पार्टिकल कौन से हो गए, समझना है आपने। देखो मान लो ये एक एटम है, ये एक पूरा क्या है, ये पूरी एक गोल्ड फाइल है, समझना है आपने, जो आपने गोल्ड की फाइल ली थी, ये पूरी ये गोल्ड फाइल है। और अब गोल्ड फाइल के अंदर ये नहीं है कि एक एटम होगा, बहुत सारे एटम से मिलके गोल्ड की फाइल बनेगी, ठीक है। तो क्या है, इस एटम में यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है और इस एटम में यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। हर एक में क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, मीन्स यहाँ पे भी न्यूक्लियस है और यहाँ पे भी न्यूक्लियस है। यही चीज़ वो कह रहा है इसमें सेकंड पोस्टुलेट में कि एक एटम के अंदर जो consist of positively charge particles, ठीक है। फिर से समझ लो इसको, इस इस पोस्टुलेट को। देखो बच्चे क्या कह रहे हैं कि एक एटम है, ये एक एटम है, इस एटम के सेंटर में क्या आ गया, न्यूक्लियस, और इसके सराउंडिंग में क्या आ गए, इलेक्ट्रॉन्स आ गए, ठीक है। उसने फिर इन इलेक्ट्रॉन्स के बारे में भी कहा कि इलेक्ट्रॉन्स ये सर्कुलेट करते हैं न्यूक्लियस के इर्द गिर्द, रिवोल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो होती है इस पाथ पे, वो पाथ भी हम आपको बताएंगे। लेकिन अभी आप इतना याद रखो कि सेंटर में क्या होता है, न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस के इर्द गिर्द इलेक्ट्रॉन्स जिन पे नेगेटिव चार्ज होता है वो इसके इर्द गिर्द रिवॉल्व करते हैं। याद रखना है, क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं।
ठीक है, लाइक देखो जैसे सोलर सिस्टम होता है, तो सोलर सिस्टम में क्या है, सन, तो सन के इर्द गिर्द क्या है, planet, Mercury, Mars, Venus, Earth, Mars, Jupiter. तो ऐसे ही सेंटर में क्या है, न्यूक्लियस, और इसके इर्द गिर्द जो है वो इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं। तो ये जो घूमने, घूम रहे हैं सर्कुलर वे में, उसको हम क्या कहते हैं, रिवोल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। लेकिन सेकंड पोस्टुलेट में जो मेन चीज़ वो कहता है, वो कहता है कि एक एटम जो होता है उसके सेंटर में पॉजिटिव चार्ज होता है और इसके इर्द गिर्द इलेक्ट्रॉन होते हैं। लेकिन वो कहता है कि एटम का मोस्ट ऑफ द जो हिस्सा होता है, मेजर पार्ट और माइनर पार्ट, बड़े पार्ट में वो कह रहा है कि न्यूक्लियस होता है। बड़े पार्ट जो होता है एटम का, ये रदरफोर्ड कह रहा है कि बड़ा पार्ट जो है एक एटम का, उसमें क्या होता है, न्यूक्लियस होता है। लेकिन ये चीज़ आगे जाके इसकी गलत प्रूव हुई, लेकिन अभी उसने ये चीज़ कही, वो आपने समझनी है। I think second postulate आप समझ गए होंगे। थर्ड पोस्टुलेट क्या कहता है? थर्ड पोस्टुलेट उसने कहा कि negatively charged electrons revolve around atom in circular paths called orbit at very high speed. समझना है, देखो वही चीज़ जो मैंने आपको पहले कही। ये कहता है कि एक एटम है, एक एटम है, ये एटम है, इस एटम के सेंटर में क्या है, न्यूक्लियस है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है। और रदरफोर्ड साहब कह रहे हैं कि इस न्यूक्लियस के इर्द गिर्द इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो रिवॉल्व कर रहे हैं। इलेक्ट्रॉन्स क्या कर रहे हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं, सर्कुलेशन कर रहे हैं। जैसे सन के सराउंडिंग में जो प्लेनेट्स हैं वो रिवॉल्व करते हैं। अब इन इलेक्ट्रॉन्स पे कौन सा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज। लेकिन रदरफोर्ड साहब कहते हैं कि जिस रास्ते पे ये इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं, ये वाला रास्ता कि जिसके ऊपर इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं, ये वाला रास्ता, इस रास्ते को रदरफोर्ड साहब ने कहा सबसे पहली बात तो ये सर्कुलर रास्ता होता है। कौन सा रास्ता होता है, सर्कुलर रास्ता होता है, सर्कुलर पाथ होता है। और उसने उस सर्कुलर पाथ का नाम क्या रखा बच्चे, ऑर्बिट। क्या नाम रखा, ऑर्बिट। ठीक है, कि न्यूक्लियस के इर्द गिर्द सराउंडिंग में जो इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं, उनका जो जिस पाथ पे वो रिवॉल्व कर रहे होते हैं वो पाथ सर्कुलर होता है, और उस पाथ को हम क्या कहते हैं, ऑर्बिट कहते हैं। याद रखना है।
ये तीसरे पॉस्टुलेट में रदरफोर्ड साहब ने कहा। चौथे पॉस्टुलेट में क्या कहते हैं? कहते हैं कि an atom is electrically neutral, that is कि उन पे कौन सा चार्ज होता है? नो नेट चार्ज, के उनके ऊपर नेट चार्ज जो होता है वो ज़ीरो होता है। अब न्यूट्रल के बारे में कह रहा है, तो न्यूट्रल तो आप समझते ही हो। न्यूट्रल का मतलब क्या हो गया कि जितने पॉजिटिव चार्ज हैं, number of positive charge is equal to the number of negative charge, तो तब जाके जो एटम है वो क्या होगा, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगा। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे आपने कंफ्यूज नहीं होनी, आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर बता रहे हैं कि जो एटम होता है उस एटम के सेंटर में क्या है, न्यूक्लियस है, और न्यूक्लियस के इर्द गिर्द इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो घूम रहे हैं सर्कुलर पाथ में, ऑर्बिट में। लेकिन यहाँ पे भी तो हमें न्यूक्लियस दिख रहा है और इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा दिख रहे हैं, तो फिर ये न्यूट्रल कैसे होगा? तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ये जो इलेक्ट्रॉन्स मैं शो कर रहा हूँ, ये वाला एक इलेक्ट्रॉन, ये एक ही इलेक्ट्रॉन है जो पहले यहाँ था, फिर यहाँ है, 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 ये इलेक्ट्रॉन्स एक ही है। तो यहाँ पे टोटल जितने पॉजिटिव चार्ज होंगे उतने ही क्या होंगे, नेगेटिव चार्ज होंगे। तो मैंने आपको फर्स्ट यूनिट में भी बताया कि एक एटम के अंदर क्या होता है कि जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं उतने ही क्या होता है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उतने ही क्या होते हैं। इसी को तो हम एटॉमिक नंबर कहते हैं कि एटॉमिक नंबर होता क्या है कि एक एटम के अंदर कितने प्रोटॉन हैं या कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, दोनों का नंबर जो होता है वो सेम होता है। तो तब जाके एक एक एटम जो होता है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। तो I think आप इस पोस्टुलेट को भी समझ गए होंगे। ये इसके कुछ पोस्टुलेट्स थे और एंड पे ये क्या कह रहा है कि but there were some limitations to his models which can be studied after having a look at the postulate. के ये उसने पोस्टुलेट दिए रदरफोर्ड ने, बट अभी भी इसकी कुछ लिमिटेशंस हैं। तो वो लिमिटेशंस क्या हैं वो हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी के लिए इन शॉर्ट आपको इतना पता होना चाहिए कि रदरफोर्ड ने एट लास्ट क्या कहा। देखो थॉमसन ने क्या कहा था, थॉमसन ने कहा था कि भाई एक एटम जो है वो वाटरमेलन की तरह होता है। ये थॉमसन ने कहा था, याद रखना है। ये किसने कहा था? थॉमसन ने। उसने कहा था कि वाटरमेलन की तरह होता है और इसमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स के साथ साथ यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज न्यूक्लियस भी होते हैं, तो तब जाके वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। ये कहा था थॉमसन ने। इसकी थ्योरी फेल हो गई। फिर आए कौन? रदरफोर्ड। रदरफोर्ड साहब ने अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट किया और उन्होंने क्या बताया कि एक एटम जो होता है वो सर्कुलर होता है, स्फेरिकल होता है और उसके सेंटर में एक पॉजिटिव चार्ज बॉडी होती है जिसको हम न्यूक्लियस कहते हैं। जिसको हम क्या कहते हैं? न्यूक्लियस। ये उसी ने कहा, हमें इस चीज़ का पता रदरफोर्ड ने बताया कि इस पॉजिटिव चार्ज को हम क्या कहते हैं? न्यूक्लियस। और इसके इर्द गिर्द जो घूम रहे हैं जिनके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, इसे उसने इलेक्ट्रॉन्स कहा और जिस पाथ पे वो घूम रहे हैं उस पाथ का नाम रदरफोर्ड ने ऑर्बिट रखा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको इसके मॉडल की पता होनी चाहिए। लिमिटेशंस जो हैं वो हम आगे डिस्कस करेंगे। Thank you.